मंच पे उपस्थित हमारे कांग्रेस पार्टी के सर्वश्रेष्ठ नेता में थे,
दो लोगों से स्वागत। चलिए।
मंच पे उपस्थित हमारे कांग्रेस पार्टी के सर्वश्रेष्ठ नेता में से सलमान खुर्शीद साहब और इस प्रोग्राम के सदारत करने वाले मंजूर भाई, जहांगीर जी का नाम लेना जरूरी है। और आज जिनके लिए ये मीटिंग हो रही है वालिया साहब, इनका मैं क्या बोलूं कि कितनी बार इनके लिए मैं यहाँ पर आई हूं आप लोगों के सामने। और 4 बार के एमएलए रह चुके हैं, 15 साल मिनिस्टर रह चुके हैं। और मैं समझती हूँ, माफी चाहती हूँ, एक और मीटिंग पे इसके बाद जाना है, वो कैंडिडेट बहुत बेसब्रे हो रहे हैं और दिल्ली की ट्रैफिक ऐसी है कि एक जगह से दूसरी जगह जाने को मुश्किल हो रहा है। लेकिन मेरे सभी भाइयों, बहनों, माताओं, दोस्तों को मेरा बहुत बहुत प्यार, नमस्कार। डॉक्टर वालिया साहब बहुत ही परिपक्व नेता है, उन्होंने बहुत साल यहाँ पर मिनिस्टर भी रहे हैं, काम भी किया है। और मैं नहीं समझती कि कांग्रेस पार्टी से अच्छा काम पूरी दिल्ली में किसी ने करके दिखाया है, कोई भी पार्टी ने करके दिखाया। और इस दिल्ली को अगर metro city in the world किसी ने बनाया है तो शीला दीक्षित जी ने बनाया है, कांग्रेस पार्टी ने बनाया है। पिछले 13 साल से बीजेपी एमसीडी इलेक्शन में है और सब जान रहे हैं कि बीजेपी ने सफाई का अभियान किस तरीके से किया है और दिल्ली का एक तरह से सफाया ही कर दिया है। तो बीजेपी के बारे में ज्यादा न बोले तो वही ठीक रहेगा। प्रधानमंत्री ध्रुवीकरण में लगे हैं क्योंकि बीजेपी के पास कोई चीज नहीं है बताने के लिए, कोई काम नहीं है बताने के लिए। महंगाई चरम सीमा में है और मेरे ख्याल से सब लोग पकौड़े तल रहे हैं ना सब? हाँ, पिछले 5 साल से पकौड़े तले जा रहे हैं, सबने पकौड़े खा के सबको बदहजमी होगी कि नहीं हुई अभी तक? क्या अगले 5 साल और तलना है? नहीं ना। महंगाई के लिए इनके पास कोई जवाब नहीं है। एलपीजी सिलेंडर की बात करते हैं तो सिलेंडर की कीमतें इतनी बढ़ा दी है इन्होंने। और तो और नौजवानों के पास नौकरियां नहीं है, किसान आत्महत्या कर रहे हैं, अब तो नौजवान भी आत्महत्या करने लगे हैं। और महिलाओं का जो ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का अभियान कर रहे हैं, वो सबने देखा है कि किस तरह से बेटी बच रही है, किस तरह से बेटी पढ़ रही है। इन्हीं के अपने नेता, मैं महिला कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी हूँ, इसलिए महिलाओं के बारे में जरूर बात करूंगी कि कुलदीप सिंह सेंगार जो इनके एमएलए है यूपी के, यही रेपिस्ट निकले हैं। और इनके अलावा चिन्मयानंदा जी। तो ये मोदी जी, इनकी कथनी कुछ और है और करनी कुछ और है। और जब देखो ये ध्रुवीकरण के बारे में बातें करते हैं। हमारे सीनियर लीडर यहाँ पर हैं, वो आपसे और भी बहुत सारी बातें करेंगे इसके बारे में, विस्तार में करेंगे। लेकिन मैं आपसे कुछ 2-3 बातें ही कहना चाहती हूँ। जिस तरह से इन लोगों ने एक जमहूरियत में और जो लोकशाही है, जो डेमोक्रेसी है हमारी, उसमें जनता को पूरा हक होता है कि पीसफुली प्रोटेस्ट करे और अपनी बात पीसफुली सरकार के सामने रखे। लेकिन इन्हीं के वित्त मंत्री इतना विवादित बयान देते हैं और इलेक्शन कमीशन उनको बैन करती है। और आज के दिन पे मैंने उनको बोलते हुए सुना कि बैन खत्म हो गया। तो इन्होंने वो विवादित बयान दिया कि गोली मारो सालों को, देश के गद्दारों को। तो देश के गद्दार कौन है, मैं ये पूछना चाहती हूं। और ये कौन तय करेगा कि देश के गद्दार कौन है? क्या भाजपा तय करेगी या लोगों के हाथ में जो लोग, जब इन्होंने ये कहा था तो उसके 2 दिन के, ठीक 2 दिन के बाद 2-3 लोग गए और एक के बाद एक 2-3 दिन लगातार गोलियां चलाई। तो क्या किया इन लोगों ने? तो ये मोदी जी, इनकी बातों में मत आइएगा। ये अच्छे दिन आज तक सबको दिखाई रहे हैं। 100 स्मार्ट सिटीज का इन्होंने 2014 में वादा किया था, अभी तक एक भी नहीं बना। और अगले ये बजट में 2 दिन पहले उन्होंने और 5 बनाने के वादे किए। और जो बजट होता है वो 1 साल का होता है, लेकिन इन्होंने 7 साल आगे के सपने दिखा दिए। इस साल के बारे में वो क्या करने वाले हैं, चाहे गरीबों के बारे में या गरीबी रेखा के नीचे के बारे में या किसानों के बारे में या महिलाओं के बारे में या नौजवानों के बारे में, इनके पास कोई योजना नहीं है। इन्होंने पिछले हर साल में कहा था कि हर साल नौजवानों को ये 2 करोड़ नौकरियां देंगे, उसके हिसाब से 5.5 साल हो गए तो 11 करोड़ नौकरियां देनी चाहिए थी, लेकिन अब तक इन्होंने सिर्फ 1.5 करोड़ भी नहीं दिए। और खुदा जाने कि वो हिसाब सही है कि गलत है।
इनसे तो और इनकी झूठ से तो पता नहीं कौन बचाए। लेकिन ये प्रधानमंत्री होके ये सीएए और एनआरसी के बारे में कंफ्यूज कर रहे हैं देश को, और इनके गृह मंत्री और कंफ्यूज कर रहे हैं, और ये लोगों को ये सब बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो सीएए के बारे में, सीएए कोई नई चीज नहीं है, बहुत सालों से होती आई है और कई सालों से जब से सीएए हो रहा है, लेकिन जाति के आधार पे ये कभी नहीं हुआ इसके पहले। ये जो इन्होंने इस बार अमेंडमेंट किया है, ये इन्होंने मुस्लिम और हिंदू को डिवाइड करने की कोशिश की है। और जो सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड जो सीएए और एनआरसी असम में हुआ था, उसमें 19 लाख लोग रह गए थे और 19 लाख लोगों ने अपनी नागरिकता खोई थी, जिसमें से 3 लाख लोग सिर्फ मुस्लिम भाई बहन थे, बाकी 16 लाख हिंदू थे। तो ये सारी बातें जो ये झूठ फैला रहे हैं कि कुछ हिंदुओं को उनको नागरिकता देनी है और हम लोग इसकी आपत्ति उठा रहे हैं, तो मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि कांग्रेस पार्टी ने भी नागरिकता पहले दी थी और इनके जो गुजरात के सीएम है रूपाणी जी, उनको भी कांग्रेस पार्टी ने ही नागरिकता दी। त्रिपुरा के सीएम है इनके, उनको भी नागरिकता दी। पर इन्होंने नागरिकता किसको दी? अदनान सामी को दी। इनके पिताजी क्या करते थे? एयरफोर्स में काम करते थे। उन्होंने भारतीय सेना पर गोलियां चलाई, इनको जाके इन्होंने दे दिया। इनकी साध्वी प्रज्ञा ठाकुर सेना के खिलाफ बोलती है, लेकिन इनका जब मर्जी आता है तो ये नौजवानों के खिलाफ बोलते हैं, सेना के खिलाफ बोलते हैं, सबको प्रमाण पत्र बांटते फिरते हैं। लेकिन भाइयों, मैं सिर्फ यही बोलना चाहती हूँ कि हम गांधी के देश में रहते हैं, बापू के देश में रहते हैं और इस देश में सब साथ में मिलकर रहेंगे। ये देश को कोई तोड़ नहीं सकता, बांट नहीं सकता। और जिस टुकड़े टुकड़े गैंग के बारे में ये लोग बात करते हैं, ये पिछले 3 साल से यही आलाप राग रहे जाप रहे हैं। इनसे किसी ने अभी कुछ दिन पहले पूछा कि ये टुकड़े टुकड़े गैंग कहाँ है, क्या ये लोग पकड़े गए, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन तो बीजेपी के अंडर में है दिल्ली में। तो उनके पास कोई जवाब नहीं था, उन्होंने कहा ऐसा कोई गैंग नहीं है। लेकिन ये लोग रोज वही बात को आलाप रागते रहते हैं, यही बात वापस वापस कहते रहते हैं, क्योंकि इनके पास कोई योजना नहीं है। मैं यही कहना चाहती हूँ कि जब सोनिया जी और हमारी सरकार थी तो सोनिया जी मनरेगा लेकर आई थी, शिक्षा का अधिकार लेकर आई थी, भोजन का अधिकार लेकर आई थी और बहुत सारी ऐसी योजनाएं लेकर आई थी जो हमारी बहनों के लिए हैं, जो हमारी बेटियों के लिए है, और बहुत सारे गरीबी रेखा के नीचे जितने भी लोग हैं उनके लिए कई सारी अच्छी पॉलिसीज कांग्रेस लेके आई। लेकिन बीजेपी को एक पूछ लेना कि ये make in India, skill India और पता नहीं क्या आयुष्मान भारत और इसमें पता नहीं कितनी सारी योजनाएं उन्होंने अनाउंस किए, लेकिन एक भी योजना ये ठीक से चला नहीं पाए। मोदी जी तो कभी हिंदुस्तान में रहते ही नहीं है, बाहर गांव घूमते रहते हैं, सिर्फ इलेक्शन के टाइम पे वापस आते हैं और फिर प्रचार करना शुरू करते हैं और ध्रुवीकरण करते हैं और लोगों में बांटने की बात करते हैं। एक आखिरी बात कहूंगी, हमारे पूर्वजों ने इस देश के लिए बहुत काम करके बहुत सारी ऐसी विरासतें बनाई हैं, जैसे कि एयरलाइंस, रेलवे, ये एयर इंडिया, रेलवे, बीएसएनएल, इन्होंने एक एक करके सबको बेचना शुरू कर दिया। रिजर्व बैंक का पैसा भी इन्होंने खत्म कर दिया, जो रिजर्व का पैसा है ये भी इन्होंने ले लिया। LIC of India को भी इन्होंने खत्म कर दिया। PSUs जो पूर्वजों ने बनाए थे इन्होंने सब खत्म कर दिया। तो लोगों के लिए इनके पास कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ एक टके अमीर को और अमीर बनाते जा रहे हैं और गरीब को और गरीबी में लेके जाते जा रहे हैं। और आम आदमी पार्टी के बारे में तो क्या बोलूं कि ये पानी दे रहे हैं, लेकिन पानी इतना गंदा दे रहे हैं। और ये 200 यूनिट इलेक्ट्रिसिटी फ्री देने की बात कर रहे हैं, लेकिन खुदा जाने कि इसके बाद आपको फ्री मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इलेक्शन खत्म हो जाएंगे तो। महिलाओं को अभी बस फ्री मिल रही है, वो भी इलेक्शन खत्म होने के बाद फ्री होगा या नहीं होगा किसी को नहीं पता। लेकिन मनोज तिवारी का आज हमने वीडियो देखा, पता नहीं कहीं बता रहा था उसमें कि ये इन्होंने कहा था कि 200 यूनिट फ्री इलेक्ट्रिसिटी देंगे आम आदमी पार्टी ने, लेकिन उसमें 39 रुपए का बिल आया, उसका भी बिल लग गया। तो आप सोच लेना, भाई बहन से नहीं बात कर रही, हिंदू से भी बात कर रही, because ज्यादा तादाद में वो नागरिकता खोने वाले हैं। तो इस मुगालता में किसी को नहीं रहना चाहिए कि ये मुस्लिम सिर्फ खोएंगे। ये असम में हो चुका है और इसका परिणाम सब देख चुके हैं। इसीलिए अगर आप रहोगे नागरिक इस देश के तो आपको पानी भी मिलेगा और इलेक्ट्रिसिटी भी मिलेगी, नहीं रहोगे तो कुछ भी का नहीं मुनाफा पा सकते या ले सकते। तो आने वाली 8 तारीख को सिर्फ और सिर्फ हाथ को वोट दीजिएगा, क्योंकि ये हाथ ही है जो आपके साथ में रहेगा। एक बार सब हाथ उठा के मुझे आश्वासन दे दीजिए। और आती हूँ, इतने बड़े नेता है फिर भी इनको पता है कि कांग्रेस पार्टी का क्या हाल होता है और यहाँ से वहां इलेक्शन में भागना पड़ता है। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।
Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया। इसमें कोई शक नहीं है, दूसरे कैंडिडेट को इनका इंतजार इसलिए है कि 10 बजे तक का टाइम होता है। प्लीज बड़ी मोहब्बत के साथ आप रास्ता बनाएंगे, बहुत मोहब्बत के साथ रास्ता बनाएंगे। nagma जी बहुत देर से बच्ची बेचैन है, बहुत देर से, इस बच्ची से हाथ मिला लीजिएगा प्लीज, बहुत देर से बेचैन है ये। Okay bye, good luck, please आप रास्ता दे दीजिए।
बहुत मोहब्बत से अपने मेहमान को आपको रास्ता देना है, बहुत मोहब्बत के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया nagma जी आपके आने का।